नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आप देख रहे हैं Traders Dream. आज की इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं IDFC first bank stock के बारे में। इस समय ये स्टॉक 56 के प्राइस पे ट्रेड होते हुए दिख रहा है और इस समय 27 अप्रैल को इसके क्वार्टरली रिजल्ट आने हैं और रिजल्ट से पहले कुछ न्यूज़ है। यहाँ देखेंगे कि IDFC first bank ने अपने एम्प्लॉय को ten lakh twenty three thousand thirty five share जो है वो दिए हैं एज अ स्टॉक ऑप्शन के थ्रू। और यही ये एक बड़ी खबर रही है। यहाँ देखेंगे IDFC first bank employee rewarded with ten lakh twenty three thousand thirty five share for exercising stock option. इसके अलावे देखेंगे तो 29 अप्रैल, सॉरी 27 नहीं 29 अप्रैल को इसके क्वार्टरली रिजल्ट आने हैं। एपिसोड को आगे बढ़ाएं इससे पहले I hope कि आपने प्रीमियम टेलीग्राम ज्वाइन कर लिया है जो कि बिल्कुल फ्री है। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन कर लेंगे अगर आपको हमारे एक्टिव ट्रेडिंग कम्युनिटी ग्रुप और लर्निंग ग्रुप से जुड़ना है। यहां देखेंगे तो पाएंगे कि इस स्टॉक के जो डिलीवरी थे वो काफ़ी बेहतर थे और जो म्यूचुअल फंड है उसकी बाइंग दिख रही है। और इसके साथ ही यहाँ देखेंगे तो वॉल्यूम कंपनी के काफ़ी ज़्यादा दिख रहे हैं, टेक्निकल ट्रेंड पॉजिटिव है। इसके साथ ही यहाँ मैं दिखाऊं तो जहाँ मंथली ट्रेंड जो है अंडर परफॉर्म था, वहीं वीकली देखेंगे तो आउट परफॉर्म स्टॉक करते हुए दिख रहा है। इसके प्राइस को देखेंगे तो ये वीकली टाइम फ्रेम पे देखेंगे ट्रायंगल ट्रेंड बनते हुए दिख रहा था, इसको कंपनी ने ब्रेकआउट करा। और इस समय एक्सपेक्टेशन यहाँ डेली टाइम फ्रेम पर भी दिखाऊं तो पहले जो ये लोअर लो लोअर हाई दिख रहा था, इस समय देखेंगे हायर हाई हायर लो दिख रहा है। यानी इस समय करंट बाइंग करके आप चाहें तो 62 से लेकर के 74 तक के दो टारगेट ले सकते हैं। एस एल 52 का होना चाहिए for duration of minimum one month to maximum three month.